सब्सक्राइब कर चुका हूँ अगर आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखिये और बताईए कि आपको मेरा चैनल कैसा लगा मेरी वीडियो कैसी लगी और मेरे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि डेली आपको मेरे चैनल से रिलेटिव वीडियो मिलती रहे तो आज आपका जो टॉपिक रहेगा क्लास 10 मैंस एक्सराइज 3.5 का 3.3 जो मैं पार्ट वन एक वीडियो बना चुका हूँ उसको आप देख लें आज पार्ट तू उ उन्हें आपके सामने solve करने जा रहा हूँ तो वीडियो को पूरा देखिए और जो इसका first question है वो question second exercise 3.3 का वो इस तरीके से है solve 2x plus 3y equal to 11 and 2x minus 4y equal to minus 24 and find the value of m if y equal to mx plus 3 हमें इन दोने equations को solve करना है first equation है 2x plus 3y equal to 11 और second equation है 2x minus 4y equal to minus 24 हमें इन दोने equations को solve करना है और उसके बाद y equal to mx plus 3 में value रखके m की value भी find out करनी है तो इसमें हम from equation 1 first equation से अपना पहले x की value निकालते हैं 2x equal to 3y इदर replace होगा तो minus होगा x equal to 11 minus 3y over 2 यह हमारे x की value निकला 11 minus 3y over 2 इसको हम equation third ले ले लेते हैं अब इस x की value को हम equation second में put करते हैं तो यह है हमारा putting the value of x in equation third putting the value of x in equation third तो sorry second second equation में हम इसको put करेंगे तो यहां पर हमारा होगा 2 into 11 minus 3y over 2 minus 4y equal to minus 24 अब यह 2 सा हमारा 2 cancel हो सकता है 11 minus 3y minus 4y equal to minus 24 यह हमारी equation बनेगी अब यह हमारा अब हम इसको यहां solve करते हैं 11 minus 3y minus 4y equal to minus 24 को minus 3y minus 4y minus 7y हो जाएगा और 11 है और equal to minus 24 अब जो यह 11 है इसको हम 24 के साथ replace कर देते हैं minus 7y equal to minus 24 और 11 हमारा minus हो जाएगा तो minus 24 minus 11 यह दोनों minus minus है इनको हम add कर लेते हैं लेकिन symbol हमारा minus के यह आता है minus 35 और y यह इसके over होगा 5 हमारा y के value निकल करके आगे है 5 हमारा y के value निकला अब इसका value हम equation hard में रख लेते हैं हमारा x भी निकल जाएगा putting the value in equation hard putting the value of y in equation hard hard में रखते हैं इसका value x equal to होगा 11 minus 3 और यह 5 है over 2 11 minus 3 5 जब 15 होगा over 2 तो minus 4 over 2 हमारा निकलेगा और x हमारा यहाँ पे निकल के आगे minus 2 तो x की value minus 2 और y की 5 हमारे निकल करके आ गई है आपने देखा x और y की value मैंने find out कर दी है लेकिन अभी यह हमारा answer नहीं निकला है क्योंकि हमें m की value निकालनी है y equal to mx plus 3 है हमें m की value हाँ पे निकालनी है तो मैं m की value यह question अब erase कर देता हूँ ताकि मैं इसको solve कर सको क्योंकि मेरे board में space यह इतना ही है आप लोग इसका है skin shot ले ले ताकि मैं इसमें m का m भी find out कर सको तो यह है इसको erase कर देते हैं अब अब जो next है हमारा x minus 2 है y 5 है हमारा y equal to mx plus 3 equation में इसको put कर देना है x और y का value तो y equal to mx plus 3 है and y हमारा है इतर पे 5 और m हमें find out करना है x है minus 2 plus 3 minus 2m equal to 3 को हम इतर replace कर देते हैं तो 2 आया m is equal to minus 2 over 2 तो minus 1 हमारा m की value निकल के आ गया m हमें निकलना था minus 1 उसका value निकल के आ गया है तो इस तरीके से हमारा question to exercise 3.3 का solve हो गया है अब हम इसका part जो third question है उसको solve करने जा रहे है student channel को subscribe जरूर करना है और अपने दोस्तों के साथ share करना है अगर आपको advantage मिलता है मेरी वीडियो से और आपको लगता है कि यह सही platform है मारा सीखने के लिए तो आपको मेरा जो channel उसको subscribe जरूर करना है और वीडियो को like करना है और वीडियो को share करना है जो इसका question number third है उसका part में आपको कराने जा रहा हूँ part 1 जो कुछ इस तरह से है the difference between number the difference between two numbers the difference between question 2 का part 1 है इसमें हमें कुछ problems दी होंगी उनके लिए पहले questions बनानी है फिर उन्हें substitution method से solve करना है the difference between two numbers two numbers is 26 दो numbers के बीच में जो difference है वो 26 है and one number is three times the other number and one number one is three times then other find the numbers find the numbers यह क्या कह रहा है दो जो numbers है उनके बीच में 26 का difference है एक जो है दूसरे के three time है तो हमें दोनो numbers find out करनी है let us first number is x हम पहली number x ले ले लेते हैं और दूसरी number होगी उसको y लेंगे x जो हमारी बड़ी number रहेगी तो इनके बीच में जो difference है वो 26 का है तो बड़ी number से अगर हम छोटी number minus करते हैं तो यह x जो है वो y की three time है x equal to 3y यह हमारी second equation बनेगी solve करते हैं first number x ले लेते हैं और second हम ले लेते हैं y first condition यहाँ पे जो बनेगी हमारी first condition क्या कह रहा है वो दोनों के बीच में तो difference है difference वो है आपका 26 तो x हमारी बड़ी है उससे और y के बीच में जो difference है वो है 26 यह हमारी equation first बन गई अब second condition यह कह रहा है कि फर्स्ट नंबर इस थ्री इंटू second नंबर थ्राइस है उसकी तीन गुना है उसकी तो फर्स्ट नंबर इस थ्री इंटू second नंबर x equal to 3y यहां से यह 3y को अगर आप इधर replace करते हैं तो x minus 3y equal to 0 दो equations बननी जरूरी है इन questions में इसलिए मैंने दूर सी equation मनाई x minus 3y equal to 0 तो आप क्या करेंगे from equation first from equation 1 x equal to 26 plus y हमारा यहां से x की value निकलके आई x equal to 26 plus y लेकिन अभी हमें इसकी जो value है equation 1 की value है x की value है equation 2 हमें put करनी है putting the value of x in equation second putting the value of x in equation second putting the value of x in equation second equation second में put कर लेते हैं तो x minus 3y equal to 0 है यहां पे 26 plus y minus 3y equal to 0 हमारा होगा 26 को आप इदर put कर दो तो यह minus 26 हो जाता है और y minus 3y हमारा होता है 2 minus 2y क्योंकि y में से हम छोटे में से बड़े को minus कर रहे हैं तो y minus 3y होगा minus 2y equal to minus 26 y equal to हो जाएगा minus 26y minus 2 यह हो जाएगा 13 तो पहली नमबर हमारी 13 निकल गई अब y का value आप equation third में अगदो हमारा x भी निकल जाएगा putting the value of y in equation third x equal to हमारा 26 plus y है तो 26 plus y का value 13 है 39 हमारा निकल के आ गया तो x हमारा 39 निकल के आ गया और y हमारा 26 निकल के आ गया तो जो दोनों हमारी numbers थी अगर आप इनको देखते हैं वो कहरता बड़ी number जो है चोटे से 14 26 होता है तो यहाँ पर two numbers जो हो जाएंगी वो हमारी हो जाएंगी 39 8 13 यह हमारी दोनों numbers निकल के आ गई है जो हमसे पूछ रहा था अब इसका second part solve करते हैं आप इसका screenshot ने लीजिए फिर मैं इसको erase करने जा रहा हूं okay students now I am going to erase it इसका part 2 second question है the larger of the supplementary angles larger of the supplementary angle angle exceeds the smaller exceeds the smaller smaller by 18 degree by 18 degree find them यह कह रहा है दो supplementary angles है supplementary angles जीने हिंदी महम sum पूरा कोन कहते हैं का जो sum है दो होते हैं supplementary angles एक तो complementary होता है supplementary तो supplementary angles का sum हमारा 180 होता है यह कहरे दो supplementary angles इस तरह से हैं कि जो पहला है वो दूसरे से 18 बड़ा है एकसी उससे 18 बड़ा है तो हमें दोनों एंगल्स निकालने है बहुत इजी है पहली जो एक क्विशन हमारी बनेगी बोद supplementary angles हम लेते हैं पहले x और y बोद supplementary angles बोद supplementary angles x and y अब कंडिशन फर्स्ट यहां पहमारी जो बनेगी हो बनेगी sum of supplementary angles sum of supplementary angles is equal to 180 तो x पहला है हमारा और दूसरा है y x plus y equal to 180 हमारा यह आ गया यह equation 1 आ गई क्योंकि यह कह रहा है supplementary angles है और supplementary angles का sum 180 होता है x plus y equal to 180 हमारी पहली equation आ गई second condition हो गई जो पहला है first is second plus 18 क्योंकि वो उससे 18 degree बढ़ा है second plus 18 first जो angle है वो दूसरे से 18 जादा है first हमारा x है और दूसरा है y plus 18 क्योंकि 18 जादा है तो हमने y plus 18 कर दिया इसको यहाँ replace करते है x minus y equal to 18 यह दो equations हमारी बनके आ गई अब हमें इसको substitution method से solve करना है वह मैं कर रहा हूं आप इसका screenshot ले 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 ताकि आपको समझने मां असानी हो जाए अब यहाँ पर इसको solve करते हैं तो यह होगा from equation first इसम करना पड़ेगा पहले from equation 1 from equation 1 यह हमारी equation 1 है यह 2 है पहली equation क्या है उसको हम यहाँ note करके रख लेते हैं x plus y equal to 180 और दूसरी है x minus y equal to 18 तो अब इसको हम erase कर सकते हैं equation 1 से हम x की value निकालते हैं तो x equal to 180 minus y यह equation third हमारी हो गई अब इस x की value को हम equation second में put कर लेते हैं यहाँ पर हम put कर लेते हैं तो यह हमारा निकल के आएगा 180 यहाँ पर हम लिखते है putting value of x in putting the value of x in equation second यह हमारी second x minus y equal to 18 है x की जगवा हम पूरा यह हमारा 180 minus y निकल के आ जाएगा 180 minus y minus y equal to 18 और minus y minus y minus 2y हो जाएगा और 18 minus 180 यह 18 minus 180 है 180 से अगर हम 18 minus करते हैं तो 162 आता है यह minus 162 हमारा हो गया और y equal to minus 162 over minus 2 तो 81 हमारी y की value निकल गई अब इसको हम put कर लेते हैं equation third में putting the value of y in equation third third में put कर लेते हैं हापे तो x equal to हो जाएगा 180 minus 81 यह minus करके हमारे पास आएगा 99 तो दोनों जो supplementary angles हैं वो हमारे हो जाएंगे आप 99 and 81 इनका sum भी 180 होता है और जो 99 होता है वो 18 से 18 जादा होता है देखिए अगर equation से solution आपका निकल जाते तो एक बार इसको check जरूर कर लेना है कि जो equations हमें दी है क्या इनको satisfy करता है तो हमारा जो 99 and 81 का value है यह दोनों equations को satisfy करता है तो इसलिए हमारे जो answer है यह correct है अब आप इसका skin shot ले ले तब मैं आपको इसका third part कराने जाना हूँ थैलज है करत। question 3rd part 3rd the coach of cricket team buys seven bets and six balls the coach of cricket team thou art byge seven balls and six balls for seven balls seven birds and six balls or rupees three thousand eight hundred three thousand eight hundred later कि अच्ट से ऐग कि अच्たर עच师ben पिर से का öl receptive यह वितस और ट संबी स्धी मल 8 र seamless eight रप मिज और सीन सब्से लिबट 273 फिर dual 284 फिर्ल्थित और बॉल एंड बैट यह हमारा कोश्यन है तो यह इसमें पूछ रहा है जो एक क्रिकेट टीम की कोस थी उसने पहले साथ बैट और छे बॉल खरीदे 3,800 रुपी में उसके बाद उसने कुछ देर के बाद कुछ दिनों के बाद 3 बैट and 7 बॉल खरीदे 1,750 में तो एक बॉल और एक बैट का कोस्ट आउट करना है तो हम पहले इसमें लेंगे cost of a bet cost of a bet हम इसमें लेंगे रुपीच X और cost of a ball हम इसमें लेंगे रुपीच Y इसकी जो पहली question बनेगी वो इस तरह से बनेगी यह कह रहा है 7 bets और 6 balls तो 7 bets plus 6 balls हम अगर करते हैं तो हमारा जो total answer है वो आता है यह कह रहा है यह इसने खरीदी है 3800 में तो 7 bets 1 bet का हमारा X है तो 7 bets का हमारा 7 X होना चाहिए और 1 ball का Y है तो 6 balls का 6 Y equal to 3800 यह हमारी question फर्स निकलेगी और second condition जो है हमारी क्योंकि यह कह रहा है 7 7 bets और 6 balls खरीदी है उसमें 3800 में और second condition में बोल रहा है जो 3 bets और 5 balls 3 bets plus 5 balls यह खरीदी है इसमें 1750 में तो 3 balls का 3 into X plus 5 into Y equal to 1750 3 X plus 5 Y equal to 1750 यह equation second हमारी बन के आ गई है इन दोनों equations को हमें solve करना है तब X और Y की value हम find out कर सकते हैं तो यह हमारी equation से आप जहान से देखे पहली equation जो है कैसे बनी आप लोग को पता होगा क्योंकि 7 bats और 6 balls का हमें निकालना है और 3 bats और 5 balls का यह हमारी दोने equation बन गई अब हम इन equation को यहाँ पर लिख लेते हैं और फिर इसको आगे हम solve करते हैं पहली equation जो है 7 X plus 6 Y equal to 3800 है और दूसरी equation जो है 7 X plus 6 Y equal to 3800 और दूसरी जो equation वो है 3 X plus 5 Y equal to 70 50 यह हमारी दोने equation निकल के आ गई है अब equation फर्स्ट से हम X और Y की X की वैली निकाल के equation 2 में रखंगे तो from equation फर्स्ट 7 X equal to 3800 minus 6 Y X equal to 3800 minus 6 Y 7 Y over 7 यह question 3 है अब यहां से X की value हम equation second में रख सकते हैं putting the value of X in equation second putting the value of X in equation second इसमें put कर लेते हैं तो यहां से हमारा यह value इधर put होदाएगा 3 into 3800 minus 6 Y over 7 plus 5 Y equal to 17 15 50 तो इससे अगर हम अंदर multiply करते हैं 3 से तो यह हमारा आने वाला है 300 300 3 8 24 3 9 plus 2 11 minus 6 3 18 Y अब इस 7 को अगर हम हटाना चाहते हैं तो 7 से हम यहां multiply करेंगे और फिर इधर भी multiply कर लेंगे 75 जा 35 Y और इधर भी यह 7 multiply हमारा हो जाएगा तो हम सीधे कर लेते हैं 7 0 हमारा 0 आने वाला है 75 जा हमारे पास 35 आने वाला है 7 7 49 आने वाला है 3 उदर से कह जी तो 2 7 वंजा 7 plus 5 12 तो 12 250 यह हमारा आ गया अब 18 Y से हम 35 Y माइनस करते हो तो 17 Y और 12 250 माइनस 11400 यह माइनस करके हमारे पास आने वाला है 0 से 0 5 और 8 8 50 हमारे पास आ गया और 17 अब इसके उबर मारे जाएगा तो Y państwo हमारे निकल के आया गया 8 50 बाई 17 Y equals 8 50 निकल के आया और Yатов हमारे तो Y equals vacya अब Y equals 8 50 by 17 निकल यह निकलना तो 17 5 lat's is 85 50 तो Y equals 50 निकल के आया गया जोकि 50 है यह हमारे एक बाल की कीमत है अब हम y का वैल्यू पूट करते हैं एक्वेशन थार्ड में तो x से भी हमारा निकल जाएगा 3800-6 into 50 over 7 3800-300 over 7 इससे अगर हमारा x यह 3800 से 300-3500 निकलता है 3500-3500 over 7 तो 500 हमारा निकल करके भी आ गया x भी हमारा 500 निकल के आ गया तो x भाइभ निकला और y हमारा 50 निकला यह इससे मतलब है कि जो cost of bet हमने ax लिया था वो हमारा 500 रुपी जह है एक bet का cost हमारा 500 रुपी है यहां पे मैं लिख देता हूं cost of a bet 500 रुपी का हमारा एक bet आएगा और जो ball आएगा ball आएगी हमारी वो आएगी 50 रुपी की किया तो यह है इसके बाद मा आपको पोर्ट पाटिस कोशिक का कराने जा रहा हूं कि इसके अपको फिस स्टा SAP आपकों अब दूबर। कि अभंज आपकों आपकों पहूं आपकों अब दूबर। कि आपकों अविए से कर दो पोड़ आपकों अब दूबर। तक्षी चर्ज दिन दोबर। the taxi charges in a city the taxi charges in a city in a city consist consist of a fixed charge together together with the charge for the distance table with the charge distance for travel for a distance of 10 km or a distance of 10 km or 10 km the charge is 105 charge is 105 and for the distance of 15 km of 15 km it is rupees 155 155 find the fixed charge and per km charge fixed charge and per km charge what will be charge for 25 km यह हमारा question है इसको आप देखिये जहां से यह कह रहा है इसमें the taxi charges in a city consist of a fixed charge together with the charge distance for travel for a distance of 10 km the charge is 105 और 15 km की distance है उसके लिए जो चार्ज है हमारा 155 है हमें fixed charge भी निकालना है और जो हर किलोमेटर का भाला है वो भी निकालना है question में क्या बोल रहा है fixed charge पढ़ता है जैसे अगर कोई आदमी कितना भी distance cover करे उसको वो रुपया तो पढ़ने ही पढ़ने वाला है वो maximum rent है maximum फेर है हमारा नियूंतम की राय जो है वो हमारा एक्स है उसके बाद हर किलोमेटर पे उसको हम पैसा पढ़ रहा है उसको हम लेंगे वाई एक आदमी 10 किलोमेटर गया उसने 105 रुपए दिया दूसरा अदमी 15 किलोमेटर गया उसने 105 रुपए दिया किस हिसापते दिया हमें पर किलोमेटर के राय भी निकालना है और चार्ज भी निकाल scrolling अださい हरा अदमी को बराबर पड़ेगा चाहीं वो 100 किलोमिटर चले यह 10 किलोमिटर चले तो अब हम इसको सॉल्ब करते हैं एकर स्थार्ज हम ले लेते हैं एक्स रूपीज глभि हम फिक्स चार्ज ले लेते हैं और पर क belonging यो मीटर के उ? ले लेते हैं y रूपीज y रूपीज हम पर किलोमेटर चार्ज ले लेते हैं x हमने fix चार्ज लिया और y हमने पर किलोमेटर चार्ज लिया first जो condition है वो हमारी इसमें बनेगी charge for 10 किलोमेटर charge for 10 किलोमेटर रूपी 105 10 किलोमेटर के लिए 105 रूपी उसने दिये है x उसको देना ही पड़ेगा आगे का 1 किलोमेटर का y है तो 10 किलोमेटर का अमारा 10y निकलेगा x plus 10y equal to 105 यह हमारी first equation आई क्यों आया यह क्योंकि जो पहला x तो उसको देना ही देना है और 1 किलोमेटर का y है तो 10 किलोमेटर का 10y होगा equal to 105 और second condition हमारी होगी charge for 15 किलोमेटर 15 किलोमेटर के लिए है 155 तो 1 किलोमेटर का x तो उसको देना ही देना है और 1 किलोमेटर का y है 15 किलोमेटर का 15y होगा और यह हमारा 155 हो जाएगा यह हमारी second equation आगी निकल गई second equation और first equation दोने equations अब कुछ नहीं करना है values में कानी है x और y की तो हमारा fair निकल के आजाएगा अब इसको erase कर देता हूं और questions आगे यहाँ पर solve होने वाला है यह equations मैंने नीचे बनाई है आप लोग इसको ध्यान से देखें तो from equation 1 from equation 1 from equation 1 x equal to x plus 10y equal to 1 and date 5 है x equal to 1 and date 5 minus 10y होगा equation 3 putting the value in equation 2 equation 2 equation 2 में इसकी value put कर लेते है equation 2 है x plus 15y equal to 155 x plus 15y equal to 155 है तो यहाँ से हम इसको रख लेते हैं x की जगा पे putting the value of 10 in equation 3rd y is value putting the value of y in equation 3rd of y in equation 3rd x 5 отправ एक स्प्राइब रूपया निकलके आगया fixed charge हो गया दस रुपिये तो यह हमारा आंसर निकला आप इसका इसकी इसकी इस तरीके से है A fraction becomes 9 over 11 if action becomes becomes 9 over 11 when I did to both Denavier 30 to denominator when I did by two both the numerator and denominator denominator if three is added to both the numerator and denominator if three is added to both the numerator and denominator it becomes five over six it becomes five over six find the fraction ये कह रहे है एक fraction 9 over 11 हो जाती है जब उसके हर और अंस में हम two add कर देते हैं means numerator और denominator में अगर हम two add कर देते हैं तो वो हो जाती है 9 over 11 अगर हम three add कर देते हैं numerator denominator में तो वो हो जाती है 5 over 6 हमें वो फ्रेक्शन निकालनी है taking the fraction हम उस फ्रेक्शन को ले लेते हैं क्योंकि जो फ्रेक्शन होती हो मिसा over के फॉर्म होती है तो यहां पर फ्रेक्शन लेनी होगी यहां पर फ्रेक्शन लेनी होगी यहां पर फ्रेक्शन हमारी बनके आएगी यह कह रहा है numerator में भी हम add कर लेते हैं कुछ numerator में यह कह रहा है two add करो और denominator में भी two add करो तो हमारी जो फ्रेक्शन है वो 9 over 11 बनके आ रही है यह फ्रस्ट कंडिशन है तो numerator है x इसमें two add करो और denominator है y इसमें भी two add करो equal to 9 over 11 अब यहां पर हमारा cross multiply चलेगा उसके बाद हमारी फ्रस्ट equation आप आएगी 11 into x plus 2 equal to 9 into y plus 2 11 x plus 22 9y plus 18 अब जो इसके variable से उनको हम एक साथ करते हैं और जो इसके consonant है जो number से हमको एक साथ 18 minus 22 यह minus 4 हमारा बनके 11 x minus 9y यह equation हमारी first बनके आ गई है यह पहली equation हमने बना दी है यह first condition हमारी हो गई हम सेकंड कंडिशन यहां पर आप बनाने जा रहा हूं second condition जो होगी second condition में कह रहा है अगर numerator और denominator दोनों में आप 3 8 कर देते हैं तो आपकी 5 over 6 यह equation बन जा रही है numerator plus 3 denominator plus 3 equal to 5 over 6 तो x plus 3 over y plus 3 equal to 5 over 6 यह दूसरी equation आपकी इससे बनेगी इसको भी हम cross multiply करते हैं 6 से अगर हम x plus 3 में multiply करेंगे फिर उसके बाद 5 से हम y plus 3 में multiply करेंगे 6 x plus 18 और 5 y plus 15 6 x minus 5 y 15 minus 18 minus 3 6 x minus 5 y यह हमारी second equation निकल गई है अब इन दोनों equations से हमें x और y की value निकालनी है 11 x minus 9 y equal to minus 4 और 6 x minus 5 y equal to minus 3 यह दो equations हमारी बन गई हैं अब income solve कर लेते हैं कैसे बनिये उसका screenshot ले सकते हैं आप पहली जो equation है 11 x minus 9 y equal to minus 4 यह first equation है 7 second है 6 x minus 5 y equal to minus 3 अब first equation हम पहले x q value निकालेंगे हमारा process महीं रहेगा substitution method from equation 1 11 x equal to minus 4 plus 9 y x equal to minus 4 plus 9 y over 11 यह equation 3 अब इसकी value हम यहां put करते हैं minus 24 plus 54 y और यह 11 से हम इधर भी multiply कर लेते हैं इधर भी तो 1150 55 y equal to 1130 minus 33 तो यह होगा यह minus y हमारे पास निकलेगा minus 33 plus 24 minus 9 minus y तो y equal to हमारा 9 निकल के आ गया है y equal to 9 निकल के आ गया अब y का value किसी भी equation में put कर लेते हैं x भी हमारा निकल जाएगा तो y की value में करता हूँ equation third में x equal to minus 4 plus 9 into 9 over 11 तो minus 4 plus 9 9 जा 81 over 11 77 over 11 यह निकल के आ गया 7 तो x भी हमारा निकल के आ गया 7 तो वो जो fraction होगी वो होगी x by y x जो है हमारा वो है 7 और y जो है 9 तो 7 by 9 वो equation वो fraction हमारी निकल के आगी जिसकी यह बात कर रहा था हमें fraction निकालनी थी वो निकल के आगई 7 by 9 तो इस तरीके से मना यह question solve होगा अब मैं इसका last जो पार्ट हो solve करने जा रहा हूं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो like कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल को सेर कीजिए लांस्ट पार्ट में इसका करने जा रहा हूं था यह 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 खन्संद भ体 बिस तो अब बचक वी रवा ख न फ्टेज़ इस और ऺट्वेजिए things. बचे़ ग्रट Humanु पार्ट में इसन दूब बच्चा यह लूऊ बच्चा कीजिए that of his son age of his son three years ago Jacob's age was three years ago his age was his age was seven times that of his son's age seven times his son's age find their present ages question है five years since the age of Jacob will be three times that age of his son five years ago Jacob's age he will be three times three times three times three years ago after the second condition three years ago his age his age 7 years ago he will be two years ago Jacob's age we will be X and son's age we will be his son's age Y तो ये कह रहा है first condition ये कह रहा है तीन साल पहने की बाद शॉरी 5 साल पहने की पाँस साल बाद की बाद five years later पाँस साल की पाँस साल के बाद की बाद कर रहे पाँस साल बाद क्या होगा Jacob आपका पहुंच जाएगा अगर Jacob अभी से 3 गुना था, नहीं, 5 साल के बाद जैकब जो होगा वो अपने बेटे का 3 गुना होगा, तो X प्लस 5 जो होगा जैकब, वो अपने बेटे का 3 गुना होगा, अब सॉल्ब करते हैं, X प्लस 5, 3Y प्लस 15, X-3Y इक्वल टू 15 वाइनस 5, 10, X-3Y इक्वल टू 10, यह हमारी first equation निकल के आई, x-3y equal to 10, अब second यहाँ पर होगा, second condition, यह कह रहा है, तीन साल पहले, 3 years ago, तीन साल पहले जैकब जो होगा, वो होगा, x-3, x-3, और उसका बेटा जो होगा, वो होगा, y-3, तो इन दोनों की age का क्या होगा, जो जैकब था, तीन साल पहले जैकब था, आपने बेटे से 7 गुना था, तो y-3 का, जो जैकब था, वो 7 गुना था, x-3 equal to 7-21, x-7y equal to minus 21 plus 3, यह minus 19 हमारे पास, आया, x-7y equal to, यह equation 2 हमारी बन गई, दोनों equations को solve कर लेते हैं, हमारे जो x और y है, वो दोनों निकल सकते हैं, तो यह दो equations होगी, हमें इसको सीधे solve करने जा रहा हूँ, यह इसका solution से है, मैं इसको erase कर रहा हूँ, अब यहाँ पे हमारा solve चल देगा इसका, equations रिख लेते हैं, ताकि हमें लिखत ना आए, solve करते time, sorry, यह 18 आएगा, हमारा minus 21 plus 3, from equation 1, x equal to 10 plus 3y, अब putting the value of x in equation 3, equation 2, sorry, यह equation 3 हमारा है, यहाँ पे हम 10 plus 3y रख लेते हैं, minus 7y equal to minus 18, minus 4y हो गया, और यह minus 18, minus 10, minus 28 हमारा निकला, y equal to 4 इसके ओबर में, और 7, y equal to 7 हमारा हो गया, अब y का value हम equation 3rd बप उठ करते हैं, तो x equal to 10 plus 3 into 7, 10 plus 21, 31 हमारा ही निकल के आगया, x, x equal to हमारा निकल के आगया, 31, तो यह हमारी इसकी ages निकल के आएगी, जो जैकब था, उसका 31, और sun की 7, दोनों की ages निकल के आगी, 31 और 7 हमें उनकी present ages निकालनी थी, तो इस तरीके से मैंने आज को आपका जो 3.3 exercise था हो complete कर दिया है, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो like कीजिए और अपनी दोस्तों के साथ share कीजिए, और मैंने चैनल को subscribe करके bell icon ज़रूर दबाईए, ताकि आने वाली जो वीडियो जो उसकी notification आपको मिलती रह थैंक्स for watching this video